अभी देखिए HORN और WIPER CIRCUIT कैसे काम करता है। ये जो एम आर इक्वलाइजिंग पाइप का प्रेशर है, ये प्रेशर 129 जो इनलाइन स्ट्रेनर होता है, इनलाइन स्ट्रेनर होके ये WIPER CIRCUIT में और HORN CIRCUIT में आ जाता है। और WIPER CIRCUIT के लिए आइसोलेटिंग कॉक है 130 और HORN के लिए आइसोलेटिंग कॉक है 120, आप देख सकते हैं। तो दोनों ही कैब में लोको पायलट साइड और असिस्टेंट लोको पायलट साइड में HORN होता है। ये जो 123 है, ये 123 बोलने से ये टू वे HORN वाल्व है, ठीक है। ये टू वे HORN वाल्व के जरिए HORN काम करता है। जब इसको आइसोलेट करेंगे 120 कॉक को बंद करेंगे, WIPER को अगर आइसोलेट करना है 130 कॉक को बंद किया जाएगा।